हेलो गाइस कैसे हैं आप सभी मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब भी फिट होंगे और अगर आप फिट नहीं है तो डोंट वरी आप हमसे जुड़े रहिए और पिट रहिए आज हम प्राकरति कित्सा की इव स्टार्टिंग करने जा रहे हैं जिसके जरीए आप सीखेंगे कि किस तरीके से हम हवा, पानी, मिट्टी, धूब, वेज़िटेबल्स, फ्रोट्स और घर के मसाले जैसी चीज़ों से हम किसी मीमारी का इलाज आसानी से कैसे कर सकते हैं अगर आप प्राकरतिक तरीके से अपना इलाज करना चाहते हैं या इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो आप इस सीरीज को जरूर देखें तो गाइस तेरी किस बात की चलिए शुरू करते हैं आज हम सबसे पहले बात करने वाले हैं मिट्टी की जिसके जरीए कब्स, जोड़ों का दर्थ, दुखार और फोड़े फुनसी जिसी मीमारी का इलाज आसानी से किया जा सकता है इसके अलावा हम ने भी जानेंगे कि हमें किसी मीमारी का इलाज करने के लिए किस तरह की मिट्टी की जरूरत है और हमें किस तरह की तयारे करनी पड़ती है अगर आप मिट्टी से इलाज करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप किसी साफसुत्री जगा जाएए ध्यान है कि आप जिस जगह के मिट्टी लेते हैं वहाँ पर किसी की तरह की गंदगी, मनमुद्र या फिर कम्जिस्तान और शंक्षान खार जैसी जगह ना हो और अगर आपको ज्यादा अच्छी मिट्टी चाहिए तो आप किसी उप जाओ जगह या फिर नदे के किनारे की जगह जाकर चार फिट गट्टा खो दिये और फिर उसके बाद की जो मिट्टी निकलती है उसे लाकर 40 दिन तक जूट में सुखाईए ताकि उसके अंदर अगर किसी की तरह के टिटार हो तो वो बिल्कुल नश्ट हो जाए अब 40 दिन के बाद जब आपके मिट्टी सूख जाती है फिर उसे आपको अच्छी तरीके से पूट कर पीस लेना है और किसी कपड़े या च्छनी से छान लेना है ताकि अगर उसके अंदर किसी भी तरह के घास फूस कंकर या धातू अगरा हो तो वो निकल जाए और आपक इस मिट्टी को इखटा करके किसी जार के बरतन में रख ले और जब भी आपको किसी बीमारी का इलाज करना हो तो इस मिट्टी को निकाल कर 10 से 12 गंटे तक पानी में भीगो कर रख दे और ध्यान नहें कि जिस जगह या जिस बरतन में आप मिट्टी और पानी को रखते हैं वो बिल्कुल साफ सुत्रे होने चाहिए अब बारी आती है गोल बनाने के लिए आपको किसी लगडी या फिर लगडी के चमचे की जरूरत होती है ध्यान बहें गोल बनाने के लिए आपको किसी भी धातों के बर्दन का दूस नहीं करना है यहां तक कि अपने हाथ का भी घोल बनाने के लिए इस्तेमाल नहीं लागा है तो गाइस जब आप लगड़ी के चमचे से घोल बनाते हैं तो ध्यान बे घोल ज्यादा पतला ना हो और गाड़ा भी ज्यादा ना हो आपका घोल बिल्कुल कोट पेस्ट के तरह होना चाहिए ताकि आप उसे अच्छी तरीके से पेस्ट कर सके और मिट्टी ना फेले अब हम ये भी जान लेते हैं कि वीमारी का इलाज करने के दिए मिट्टी की पट्टी कैसे बनाते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि एक लगड़ी की ट्रे पिछा कर उसके उपर सूती कपड़ा पिछा लेना है और फिर लगड़ी के चमचे से कपड़े के उपर पेस्ट कर लेना है और मिट्टी की परत आपकी आदी इंच कम से कम मोटी होने चाहिए इससे कम मोटी ना हो आप उस पटी को उस जगह रखना है जहां का आपको treatment करना है माले जीए आपको कम्स के लिए अपने पेट पर रखना है तो क्या करेंगे आप उस मिठी के पटी को उठाएंगे और उसे अपने पेट के ऊपर रख लेंगे उसके बाद एक ओनी कपडा लेंगे जो कि उस पट्टी से थोड़ी चोड़ी हो और बढ़ी हो ताकि उस पट्टी के ऊपर उस पूनी कपड़े को रखकर अपने कमर से बांध लें और मिट्टी इदर उदर ना हो अपनी जगह रहे और आपकी बीमारी बिल्कुल ठीक हो जाए इसके अलामा में आपको ये भी बता देता हूँ कि अगर बाइचांस आपको एमरजेंसी में किसी बीमारी के इलाज करने की सदूरत पढ़ जाए तो आप उस मिट्टी का हैंट तो हैंड बना कर इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन इसके फायदे थोड़े कम होते हैं जिसकी वज़े से हम इस मिट्टी को 10-12 घंटे तक शुद पानी में विवोकर रखते हैं अब हम आपको मिट्टी के कुछ फायदे के बारे में भी बता देते हैं जैसे कि मिट्टी की पट्टी शरीर के बिकारों को निकाल देती हैं मिट्टी अपने गुड़ के अनुसार शरीर से दर्द, कर्मी, जलन और शरीर के अंदर आफशियक धंडक पहुचाकर रोग को खत्म कर देती हैं ये जैसे मिट्टी की एक जोटी सी इनफ्र्मेशन ती जिसके जनीए में आपको बताया गया है कि बीमारी की इस तरह की क्ति अ और हमें किस तरह की तयारी करने की जरूरत होती है नेक्स्ट विडियोस में हम आपको बताएंगे कि किस बीमारी में हम किस तरह की पट्टी बनाते हैं और किस तरह की मिट्टी से इलाज करते हैं क्योंकि मिट्टी भी कई तरह की होती है जैसे कि पीली, पीली या स्वेद मिट्टी, काली मिट्टी, मुल्तानी मिट्टी, परवतिये मिट्टी, लाल मिट्टी, बलूल मिट्टी, सज्जी मिट्टी, बालू मिट्टी इस तरह की ओर भी बहुत सारी मिट्टी है जिन से हम लाज कर सकते हैं हर मिट्टी की खाषिएद अलग-ición चां़ित हैं जिसकी वज़ासे हमें अलग-अलग बिमारियों में अलग-अलग मिट्टी की भी ज़रूरत पड़ती है अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो आपके लिए helpful रही हो और अगर आपके मन में किसी पी तरह का doubt या question हो तो हमें comment करके जरूर बताए ताकि आपके doubt को आप विल्कुल के लिए कर सके तो guys नेक्स वीडियो में हम आप से फिर मिलते हैं तब तक के लिए जाए जाए बारत खुदा हाथ